दोस्तों आपका स्वागत है आज की fresh video में। दोस्तों अगर आप एक ब्लॉगर हो गए तो मेरे ख्याल से आपको ऑलरेडी पता होगा यूट्यूब पर एक गूगल का शो आता है जिसका नाम है आस्क गूगल बोट, जिसके अंदर दोस्तों एसईओ के बारे में, इसके बाद गूगल के जितने भी जो लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं इसके बारे में डिस्कस किया जाता है। तो ये इसका जो आस्क गूगल बोट का एक एपिसोड था जिसके अंदर रिसेंटली बताया गया है कि अगर आप अपना ब्लॉग माइग्रेट करते हो और माइग्रेशन के टाइम आप मिस्टेक करते हो, आपका लोकेशन वगैरह आप चेंज करते हो, तो आपके एसईओ इसके बाद आपके गूगल रैंक के ऊपर आपको काफ़ी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। मतलब कि आपका जो गूगल का रैंक है वो डाउन हो सकता है। तो क्या है पूरा न्यूज़, किस तरह से आपको प्रॉपर वे से आपका वेबसाइट माइग्रेट करना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा कि इंडिया के अंदर नॉर्मली सभी लोग एवरी ईयर इसका वेबसाइट एक hosting से दूसरे hosting के अंदर माइग्रेट करते हैं। इसका रीज़न ये होता है कि hosting की प्राइस रिन्यूअल टाइम बहुत ही ज़्यादा होती है, तो चीप प्राइस में रिन्यू करने के चक्कर में वो अपनी वेबसाइट को एवरी ईयर यहाँ से वहाँ माइग्रेट करते रहते हैं। तो ये जो आपकी मिस्टेक है जिसकी वजह से आपको आपकी ब्लॉगिंग करियर के अंदर काफ़ी नुकसान जा सकता है। तो detail में सबके बारे में जानने के लिए दोस्तों आज का वीडियो देखते रहिए। दोस्तों मैंने आपको बताया इस तरह से इंडिया के अंदर काफ़ी सारे ऐसे ब्लॉगर हैं वो एवरी ईयर इसका वेब hosting चेंज करते हैं, इसका जो प्राइसिंग है इसकी वजह से। क्योंकि मैं website_migration की सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करता हूँ तो काफ़ी सारे ब्लॉगर हैं वो मेरे पास वेबसाइट माइग्रेट वगैरह करवाते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि जब भी एक वन ईयर कंप्लीट होता है तो hosting रिन्यू करने का टाइम आता है, तभी वो किसी प्रकार का न्यू hosting बाय करने में ऑफर वगैरह होता है, तो तभी वो लोग न्यू hosting परचेस करके वहाँ पर इसका वेबसाइट वगैरह माइग्रेट कर देते हैं। अब देखिए अगर आप प्रॉपर वैसे आपका वेबसाइट वगैरह माइग्रेट करोगे तो आपको इतना कुछ खास इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपको इतना कुछ खास पता नहीं है, बस आप एक hosting से दूसरी hosting के अंदर आपका ब्लॉग माइग्रेट करते रहते हो तो आपकी वेबसाइट का रैंक वो काफ़ी डाउन हो जाता है। आपको ये पता भी नहीं चलता है, लेकिन आपकी वेबसाइट के ट्रैफिक जो अचानक डाउन हो जाते हैं, आपका गूगल के अंदर जो भी आपका रैंक है वो डाउन हो जाता है। ये सभी प्रकार की बातें जो आस्क गूगल बोट का एक एपिसोड है जिसके अंदर बताई गई है कि अगर आप अपनी वेबसाइट जो माइग्रेट करते हो दूसरे hosting के अंदर तो आपकी वेबसाइट का जो रैंक है वो ऑटोमेटिकली डाउन हो जाता है। अब देखिए जो सभी ब्लॉगर है वो इंडिया के, वो इतना detail में नहीं देखते हैं। आपको पता होगा कि जितने भी जो ब्लॉगर वो शेयर्ड hosting यूज़ करते हैं। अब देखिए शेयर्ड hosting के अंदर क्या होता है, कि आपको सभी shared hosting provider location choose करने का ऑप्शन प्रोवाइड नहीं करते। मान लीजिए अगर आपने नेमचीप के अंदर आपका वेबसाइट होस्ट करके रखा है तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको एक लोकेशन मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको सबसे पहले सिखाता हूँ कि किस तरह से आपको चेक करना कि आपका जो वेबसाइट है वो, वो कौन सी कंट्री के अंदर होस्ट किया गया है, ऑटोमेटिकली कहाँ पर कौन से लोकेशन के अंदर आपका वेबसाइट होस्ट है। क्योंकि वेबसाइट माइग्रेट करने से पहले ये चेक करना बहुत ही ज़रूरी है कि आपका जो वेबसाइट है वो कहाँ पर होस्ट है, और जब भी आप अपना वेबसाइट माइग्रेट करो, ट्रांसफ़र करो, तो आपको सेम लोकेशन चूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप अपनी वेबसाइट का बैकएंड का लोकेशन भी आप अचानक से चेंज करोगे तो भी आपको गूगल रैंकिंग के अंदर, एसईओ के अंदर काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने जो वेबसाइट ओपन है, ये वेबसाइट मैंने क्लाउड होस्टिंग के अंदर होस्ट करके रखा है। तो मैं जो क्लाउड होस्टिंग के अंदर जब भी वेबसाइट वगैरह होस्ट करता हूँ तो तभी मैं खुद जो सर्वर लोकेशन चूज़ कर सकता हूँ कि सर्वर लोकेशन चूज़ कर सकता हूँ कि कहाँ पर मुझे मेरा वेबसाइट वगैरह होस्ट करना है, कौन सा लोकेशन मुझे रखना है। जैसे कि अगर यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल पेस्ट करते हैं, ये एक वेबसाइट है चेक होस्ट डॉट नेट, ये आपको होस्टिंग की कंट्री जो डिटेक्ट करके देता है कि आपका वेबसाइट यहाँ पर होस्ट है। तो इन्फो के ऊपर हम क्लिक करते हैं डोमेन नेम ऐड करने के बाद, तो ये वेबसाइट मुझे बताएगी कि मेरा जो वेबसाइट अभी कहाँ पर होस्ट है। तो विवम डॉट कॉम वो अभी यहाँ पर यूएस के अंदर मैंने होस्ट करके रखा है। तो जब भी ये वेबसाइट को अगर मैं माइग्रेट करना चाहूँ तो मुझे यूएसए चूज़ करना पड़ेगा, वरना वेबसाइट का जो रैंकिंग वगैरह डाउन हो सकता है। इसके बाद दूसरा मेरा जो ब्लॉग है जिसके अंदर खुद मैंने कंट्री चूज़ किया था, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर यूआरएल पेस्ट करते हैं, इन्फो के ऊपर क्लिक करते हैं, तो यहाँ पर देखिए आपको दिखा देगा मैंने इसके अंदर इंडिया चूज़ करके रखा था, क्योंकि मैंने डिजिटल होस्टिंग के क्लाउड होस्टिंग में वेबसाइट होस्ट किया है, वहाँ पर हमें लोकेशन चूज़ करने का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको एक शेयर्ड होस्टिंग के वेबसाइट के बारे में बताता हूँ। डोमेन नेम लिखते हैं, इन्फो के ऊपर क्लिक करते हैं, तो ये नेमचीप के अंदर हमने होस्ट करके रखा। तो यहाँ पर आप देखिए ऑटोमेटिकली जो कोई रैंडम कंट्री के अंदर नेमचीप वेबसाइट होस्ट कर देता है, यहाँ पर आपको दिखा देगा जर्मनी के अंदर ये वेबसाइट होस्ट करके रखा है। तो जब भी आप अपना वेबसाइट वगैरह माइग्रेट करो तो आपको ये बहुत ही ध्यान रखना ज़रूरी है कि आपका जो वेबसाइट का लोकेशन है वो सेम रहना चाहिए। अगर आप इसको चेंज वगैरह करते हो अचानक से तो आपकी रैंकिंग के अंदर आपको काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगी। इसके बाद दोस्तों हम दूसरे पॉइंट्स के बारे में बात करते हैं। अगर आप अपना वेबसाइट माइग्रेट करते हो तो आपका जो गूगल आपका जो वेबसाइट इसको क्रॉल करता है, इसके अंदर आपको काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा।
आपका जो वेबसाइट इसको काफ़ी लेट वो क्रॉल करेगा, क्रॉल आपका जो स्लो डाउन हो जाएगा, जिसकी वजह से आपके जितनी भी जो न्यू लेटेस्ट अपडेट है पोस्ट वगैरह है वो गूगल के अंदर रैंक नहीं होगी, इंडेक्स नहीं होगी। तो ये बात का आपको बहुत ही ध्यान रखना है। तो ये वेबसाइट का आपको यूज़ करना है, जब भी आप अपना वेबसाइट इसको माइग्रेट करो तो आपको लोकेशन चूज रखना, लोकेशन सेम रखना बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए ये सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बहुत ही अच्छा एक सॉल्यूशन है, इसका नाम है सीडीएन। अगर आप हो सके तो आपकी वेबसाइट के अंदर कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क का यूज़ कीजिए, इसकी वजह से आपको कभी किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पर आप देखिए मैं आपको दिखाता हूँ सर्च इंजन जर्नल के ऊपर इसके बारे में पूरा एक आर्टिकल है गूगल के अंदर। यहाँ पर इसका जो लेटेस्ट एपिसोड था आस्क गूगल बोर्ड, इसके अंदर बताया गया था कि अगर आप अपना वेब होस्टिंग चेंज करते हो, लोकेशन वगैरह चेंज करते हो, तो क्या इसके अंदर आपको एसईओ के अंदर इम्पैक्ट देखने को मिलेगा या नहीं। यहाँ पर भी लिखा है फर्स्ट पॉइंट के अंदर कि आपका जो वेबसाइट है वो स्लो डाउन हो सकता है, इसका क्रॉलिंग स्लो डाउन हो सकता है, जिसकी वजह से आपके जितने भी जो आर्टिकल वगैरह वो गूगल के अंदर फास्ट इंडेक्स होकर रैंक नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ पर लिखा देखिए आपका जो वेबसाइट है वो शुरुआत के टाइम में लोडिंग होने में काफ़ी टाइम लगेगा, क्योंकि अचानक से अगर आप अपना वेबसाइट का होस्टिंग वगैरह चेंज करते हो तो इस प्रकार के नेगेटिव इम्पैक्ट आपको देखने के नेगेटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो मेरा तो आपको एक ही सजेशन रहेगा कि आप हो सके तो स्टार्टिंग से एंडिंग तक एक ही वेब होस्टिंग का यूज़ करें, आप बार बार वेब होस्टिंग चेंज मत कीजिएगा। अगर हो सके तो आप क्लाउड होस्टिंग यूज़ कीजिए जिसके अंदर आप अपना खुद का सर्वर लोकेशन चूज़ कर सकते हो। तो जब भी आपको अगर आपका सर्वर वगैरह अपडेट करना है तो इसको बड़ा वगैरह करना है तो आप आसानी से कर पाएंगे, आपको किसी भी प्रकार का इशू नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आप अपना वेबसाइट वगैरह माइग्रेट करते हो तो आपको एक बात का बहुत ही ध्यान रखना कि जब भी आप अपना वेबसाइट माइग्रेट करो तो वही टाइम के अंदर आपको आपका वेबसाइट एक सर्वर से दूसरे सर्वर के अंदर माइग्रेट करना चाहिए जब आपकी वेबसाइट के अंदर सबसे कम ट्रैफिक हो। मतलब कि आपको भी पता होगा कि आपकी वेबसाइट के अंदर इतने टाइम के ड्यूरिंग, वो भले टाइम रात में हो, लेकिन ये टाइम के ड्यूरिंग आपकी वेबसाइट के अंदर सबसे कम ट्रैफिक आता है, तो इस टाइम के अंदर आपको वेबसाइट माइग्रेट करना चाहिए। तो I hope कि दोस्तों आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा कि बार-बार होस्टिंग चेंज करने से आपकी वेबसाइट को नेगेटिव इम्पैक्ट वगैरह पड़ता है, ये सब के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this video.